कॉस्चन्स वगरा काफी पूछे जा रहे हैं कि इस तरीके की पिज जो है अनुकूल रहेगी की नहीं रहेगी टीटन्टी अरे बाईयों मेरा कहने का मतलब यह आप लोग इत्ती सा पार्ट पीछे देख देख करके आप लोगों का यह सा हो गया है कि आपके जब तक दोसो ड सरकमस्टांसेज चाहे कैसे भी आपके पास पीछो चाहे कैसे भी परिसितियां हो आपके पास में आपको उस पर रन बनाना आना चाहिए तब ही आप एक अच्छे बैक्स्वन कहला होगे आपने यह सब कीज़े अगर पहले के जमाने में देखी होती जिस तरह से गावसकर म नहीं था आप अब किसी भी पिछ को गर नया लेट डाउन करते हो तो हंडेट परसेंट हो उसमें इस तरीके का अनिवेन बाउंस आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा जो इंडियन पीचेज में नहीं होता है क्या यह सब आप इंडियन पीचेज में कानपूर की पीचेज में कित्ति बारी बात हुई लगनों के एकाना स्टेडियुम के बारे में कितनी बाते होई अभी किसी ने नहीं कुछ बोला मद्रास के विकेट पर कि चित्व नया लेट डाउन विकेट था तो जितना विकेट यूस्ट्व होता जाएगा उतना विकेट और अच्छा होता चला जाएगा उतना उच्छा उस पर इवन करके आने लगेगा थोड़ा विकेट अगर नया होता है नया स्टेडियम बनाया नया ग्राउंड बनाया है नया सेट अप है तो अभी उसमें मैच होने दीजिए क्यों इतनी जल्दी आपको ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल आई पील की तरज पर दोसो डाइसो रन का स्कोर खड़ा हो जाए बिल्कुल विकेट बैस्वन आये बैक टांग निकाले और चौके शक्ये मारना स्टाइट कर दे नहीं ऐसा नहीं होता है आपको हर विकेट पर हर हर कंडिशन पर रन बनाने की आदत पढ़नी चाहिए हर जग तो यह सब कहना कि वो विकेट इस्टे से अनिकूल नहीं है बाउन्स नहीं हो रहा है बाउन्स लो रहा है बाउन्स हाई हो रहा है तो यह सब बेकार की चीज़ें हैं batsman है तो batsman को आपको किसी भी given circumstances पे किसी भी given condition पे run बनाना आना पड़ेगा तब ही आप perfect batsman कहलाओगे Thank you, thank you very much